Hello friends, welcome to our channel LearningNotebook. आज इस वीडियो में हम क्लास वन English Grammar का topic one and more than one पढ़ेंगे, जिसे हम सिंगुलर एंड Plural नाउन्स भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम सीखेंगे सिंगुलर नाउन्स को। तो फ्रेंड्स मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपको नाउन समझाए थे। वहां मैंने आपको बताया था कि नाउन्स रेफर करते हैं किसी पर्सन, एनिमल, प्लेस या थिंग को। अब ये जो नाउन्स होते हैं ये सिंगुलर नाउन्स भी हो सकते हैं और Plural नाउन्स भी हो सकते हैं। तो सिंगुलर नाउन्स क्या होते हैं? Singular noun refers to one person, animal, place और थिंग। तो ये जो सिंगुलर नाउन होते हैं ये किसी एक चीज को रेफर करते हैं, एक count, single person, single animal, single place या सिंगल थिंग को रेफर करेंगे ये। लेट्स सी सम एग्जांपल्स। ये देखिए, ये फोटो देखिए आप इधर, ये क्या है? एक पेंसिल है ये, तो हम इसको बोलेंगे वन पेंसिल। तो ये जो पेंसिल है ये सिंगुलर नाउन है क्योंकि ये एक चीज को रेफर कर रहा है। इसी तरह से यहां देखिए, ये क्या है? एक कार, तो इसको हम लिखेंगे वन कार। तो ये जो कार है ये सिंगुलर नाउन है क्योंकि ये एक कार को, एक ही कार को रेफर कर रहा है। इसी तरह से नेक्स्ट देखिए, ये पिक्चर क्या है? एक गर्ल की पिक्चर है ये, तो हम इसको लिखेंगे वन गर्ल। तो ये जो गर्ल है it is a singular noun because it is referring to only one girl. इसी तरह से ये देखिए फोटो, यहाँ पे हमें एक काउ नजर आ रही है, तो हम इसे लिखेंगे वन काउ। तो जो काउ है वो सिंगुलर नाउन है। ठीक है फ्रेंड्स, तो याद रखिए singular noun refers to one person, animal, place और थिंग। अब हम सीखेंगे Plural नाउन्स के बारे में। Plural noun refers to more than one person, animal, place और थिंग। तो अब Plural नाउन्स क्या होते हैं? ये वो नाउन्स होते हैं जो एक से ज्यादा पर्सन, एक से ज्यादा एनिमल, प्लेस या चीज को रेफर करते हैं, एक से ज्यादा किसी चीज की बात करते हैं, उन नाउन्स को कहते हैं Plural नाउन्स। अब देखिए इनके एग्जाम्पल्स देखिए, ये देखिए यहाँ पे कितनी पेंसिल्स हैं, यहाँ पे अब हैं तीन पेंसिल्स। तो हम क्या लिखेंगे? हम लिखेंगे थ्री पेंसिल्स। देखिए एस ऐड किया है मैंने इधर। अभी जब हम पीछे, अभी मैंने जब आपको सिंगुलर नाउन का एग्जांपल दिखाया था तो हम एक पेंसिल की बात कर रहे थे, तो वहां पे हमने सिर्फ पेंसिल लिखा था। अब यहाँ पे एक से ज्यादा पेंसिल्स की बात हो रही है तो इधर हम लिखेंगे पेंसिल्स, एस ऐड कर दिया हमने।
अब इधर देखिए कितनी कार्स हैं इधर, इधर हैं दो कार्स, तो हम लिखेंगे टू कार्स। हमने फिर से एस ऐड कर दिया है, कार के साथ एस लगा दिया है, उससे हमें पता चलता है कि एक से ज्यादा कार की बात हो रही है। और यहाँ पे फोटो में हमें दो कार दिखाई हुई है, तो इसलिए हमने लिखा टू कार्स। अब नेक्स्ट देखिए यहाँ पे कितनी गर्ल्स हैं, इधर हैं टू गर्ल्स, ठीक है, तो हम लिख देंगे टू गर्ल्स। फिर से हमने गर्ल के साथ एस लगा दिया है तो वो Plural नाउन बन जाता है। अगर यहाँ पे दो की जगह तीन या चार लड़कियां भी होती जब भी हम गर्ल्स ही लिखते। अब इधर देखिए कितनी काउज हैं इस पिक्चर में, फोर, तो हम लिखेंगे फोर काउज। फिर से हमने एस ऐड कर दिया है। तो ये सभी पेंसिल्स, कार्स, गर्ल्स, काउज, ये Plural नाउन्स हैं क्योंकि ये एक से ज्यादा चीजों को रेफर कर रहे हैं। Now most nouns change from singular to plural by adding s to the singular. तो अभी हमने देखा कि ज्यादातर नाउन्स सिंगुलर से Plural नाउन में चेंज हो सकते हैं by just adding s to the singular noun. जैसे कि अभी एग्जांपल्स और दिखाती हूँ। ये देखिए, ये है वन बॉल, तो यहाँ पे सिंगुलर नाउन है बॉल, और अगर मेरे को इसको Plural बनाना है, अब ये जैसे चार हो गई हैं बॉल इधर, तो मैं लिखूंगी इसको फोर बॉल्स। तो मैंने सिंगुलर नाउन बॉल में एस ऐड कर दिया और वो बन गया Plural नाउन बॉल्स। अब इधर देखिए, यहाँ पे सिंगुलर है डॉल, वन डॉल है ये। अब इसको Plural करना हो तो हम क्या करेंगे, हम लिखेंगे टू डॉल्स, एस लगा दिया। जो डॉल था सिंगुलर उसमें हमने एस लगा दिया और बन गया Plural डॉल्स। ठीक है, तो ज्यादातर नाउन्स तो हम ऐसे ही चेंज करते हैं कि सिंगुलर में एस ऐड कर देते हैं और उसका Plural बन जाता है। पर फ्रेंड्स, कुछ सिंगुलर नाउन्स ऐसे होते हैं जिनको, जिनमें हम सिर्फ एस ऐड करके उनको Plural नहीं बना सकते, उनमें हमें ई एस ऐड करना पड़ता है। सो लेट्स सी कौन से नाउन्स ऐसे होते हैं। We add E S to the nouns ending with S, S S, S H, C H, X and O. तो ये वो नाउन्स होते हैं जो एंड हो रहे होते हैं इनसे, इन लेटर्स से जो नाउन्स एंड हो रहे होते हैं उन नाउन्स में हम ई एस ऐड करते हैं जब जाके वो सिंगुलर से Plural बनते हैं। Let's see their examples.
अब देखिए वन बस, अब ये जो बस नाउन है ये एंड हो रहा है एस से, तो अब इसका Plural बनाने के लिए मैं यहाँ पे इसके आगे सिर्फ एक और एस नहीं लगाऊंगी, वो रॉन्ग होगा। इसके आगे हम ऐड करेंगे ई एस। देखिए ये बन गया इधर two buses, B U S E S. अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, वन ड्रेस। तो यहाँ पे ये जो नाउन है ड्रेस, ये एंड हो रहा है एस एस से, तो इसलिए मैं इसके साथ ऐड करूंगी ई एस इसको Plural बनाने के लिए। तो ये बन गया थ्री ड्रेसेस। ठीक है, ड्रेस के साथ हमने ऐड कर दिया ई एस। इसी तरह से नेक्स्ट एग्जाम्पल वन ब्रश। अब ब्रश जो ये सिंगुलर नाउन है ये एंड हो रहा है एस एच से, तो इसके साथ हम ऐड करेंगे ई एस इसको Plural बनाने के लिए, तो ये बन जाता है ब्रशेस, फोर ब्रशेस। और एग्जाम्पल्स देखते हैं। वन वॉच, अब ये जो वॉच है देखिए ये एंड हो रहा है सी एच से, तो इसको Plural करने के लिए मैं ऐड करूंगी इसके आगे ई एस, तो ये बन गया watches, two watches. Let's see some more examples. One box, तो देखिए ये जो वर्ड है बॉक्स ये एंड हो रहा है एक्स से, तो इसको Plural बनाने के लिए हम इसके साथ लगा देंगे ई एस, तो ये बन जाएगा बॉक्सेस, तो ये बन गया थ्री बॉक्सेस। वन मैंगो, अब ये जो वर्ड मैंगो है ये एंड हो रहा है ओ से, तो हम इसके साथ ऐड करेंगे ई एस इसका Plural बनाने के लिए, ये बन जाएगा मैंगोस यानी मेनी मैंगोस। तो ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिए जो भी वर्ड्स एंड हो रहे हों इन लेटर्स से, उनका Plural बनाने के लिए हम उनके साथ ऐड करते हैं E S. Now we change spelling of some nouns to make them plural. तो फ्रेंड्स अब ऐसे भी कुछ नाउन्स होते हैं जिनको Plural बनाने के लिए ना तो उनके आगे एस लगता है ना ही ई एस लगता है, उनकी स्पेलिंग ही चेंज हो जाती है। So let's see such nouns. पहले तो ये बात ध्यान रखिए कि ऐसे नाउन्स ज्यादा नहीं होते, थोड़े बहुत ही हैं, तो जो मैं आपके साथ यहाँ पे दिखा रही हूँ आप उनको आसानी से आप याद कर सकते हैं। देखिए इधर वन मैन, टू मैन, तो यहाँ देखिए जब हम एक मैन को रेफर कर रहे हैं तो स्पेलिंग है एम ए एन, पर अब जब मैंने दो आदमियों की बात करी तो स्पेलिंग हो जाती है एम ई एन, तो ए की जगह ई लग गया। ठीक है, तो मैन और मेन।
अब इसी तरह से विमेन के लिए भी यही है, वन विमेन, थ्री विमेन। अब यहाँ पे देखिए जब हम एक वुमेन को रेफर कर रहे हैं तो स्पेलिंग में ए आ रहा है इधर, ठीक है, जैसे ऊपर था मैन में वैसे ही इधर नीचे भी ए है, पर जब हम थ्री विमेन को रेफर कर रहे हैं तो स्पेलिंग में हो जाता है ई, तो इनकी स्पेलिंग चेंज हो जाती है। इसी तरह से वन फुट, टू फीट। अब एक फुट है एफ डबल ओ टी, इसका Plural बनाने के लिए हम एस ऐड नहीं करेंगे, हम कर देंगे उसकी स्पेलिंग चेंज और वो हो जाएगी F double E T. Friends, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। Now let's see such more nouns जिनमें हमें एस या ई एस ऐड नहीं करना, हमें उनकी स्पेलिंग चेंज करनी होती है। One टूथ, Many teeth. अब इधर देखिए जब एक दांत की बात हो रही है तो उसमें हमने स्पेलिंग यूज करी है T double O T H, पर जब एक से ज्यादा दांत की बात हो रही है तो उसमें स्पेलिंग बन जाती है T double E T H. ठीक है, तो आपको ये पता होने चाहिए, इनकी स्पेलिंग्स आपको याद करनी पड़ेंगी। नेक्स्ट है वन चाइल्ड, इसका Plural हो जाएगा थ्री चिल्ड्रन। तो चाइल्ड, चाइल्ड के आगे देखिए इसकी स्पेलिंग चेंज हो गई है। जब एक बच्चे की बात हो रही है तो चाइल्ड यूज करा है, एक से ज्यादा बच्चों की बात हो रही है तो चिल्ड्रन बन गया वो। चाइल्ड के आगे आर ई एन, बेसिकली उसकी स्पेलिंग चेंज हो गई है। वन माउस, टू माइस। तो जब एक चूहे को रेफर कर रहे हैं तो हम बोल रहे हैं mouse, M O U S E, पर हम एक से ज्यादा चूहों को रेफर कर रहे हैं तो हम बोलेंगे mice, M I C E. अब आइए हम इन सब के ऊपर करते हैं एक practice exercise. Write S if underlined word is singular and P if it is plural. तो यहाँ पे हमें कुछ सेंटेंसेस गिवन है, उसमें कुछ वर्ड्स अंडरलाइंड हैं, ठीक है, और हमें बताना है कि वो जो अंडरलाइंड वर्ड्स हैं वो सिंगुलर हैं या Plural हैं। So let's see the first sentence. Tina bought pencils and a notebook. तो यहाँ पे पहला वर्ड जो अंडरलाइंड है वो है पेंसिल्स। देखिए इसमें एस ऐड हुआ हुआ है, पेंसिल के साथ एस ऐड करा हुआ है, तो यानी ये Plural है, तो हम इधर लिख देंगे पी। अब नेक्स्ट वर्ड है Notebook. अब देखिए Notebook हमें पता चल रहा है कि इसमें ये सिंगुलर है क्योंकि इसके साथ एस ऐड नहीं है। और दूसरा तरीका क्या है, इसके आगे देखिए अ लिखा हुआ है, अ Notebook का मतलब ही है वन Notebook, तो इसका मतलब ये सिंगुलर है, तो हम एस लिख देंगे।
Next sentence, she is wearing a pink hat. अब हैट जो है वो अंडरलाइंड है। देखिए हैट क्या है, सिंगुलर है क्योंकि इसके आगे कोई एस नहीं लगा हुआ, और दूसरा इसके आगे अ लगा हुआ है, अ यानी वन हैट, तो ये सिंगुलर है, हम एस लिख देंगे। Next, my front tooth hurts. अब देखिए अभी मैंने आपको बताया है टूथ का मतलब क्या होता है, एक, एक दांत, तो ये होगा सिंगुलर, तो हम एस लिख देंगे। टूथ का Plural क्या बताया था अभी मैंने, yes, teeth. Next sentence, there are many buses here. तो यहाँ पे अंडरलाइन वर्ड है बसेस। अब देखिए ई एस एडेड है इधर, तो इससे पता चलता है कि ये Plural है, तो हम पी लिख देंगे। Now next question, tell the plural word. तो यहाँ पे हमें ये सिंगुलर नाउन्स गिवन है, हमें उनको Plural बनाना है। फर्स्ट है मंकी। अब मंकी है जो, इसका Plural क्या होगा, बस हम इसके आगे एस लगा देंगे और ये बन जाएगा मंकीज। नेक्स्ट ट्री, ट्री का Plural होगा ट्रीज, सिर्फ एक एस ऐड कर देंगे। नेक्स्ट है डिश। अब ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, ये जो डिश वर्ड है ये एंड हो रहा है एस एच से। मैंने आपको बताया था ऐसे वर्ड्स में हम क्या ऐड करते हैं, ई एस, तो इसका Plural बनेगा dishes, E S. Next word है पोटैटो। अब पोटैटो में भी देखिए ओ से एंड हो रहा है ये, तो इसके साथ भी हम ई एस लगाएँगे तो ये बन जाएगा पोटैटोज। और वर्ड्स देखते हैं, शॉप, शॉप का Plural में बन जाएगा शॉप्स, सिर्फ एक एस ऐड करना है हमने इधर। नेक्स्ट वर्ड है टोमैटो। देखिए ये भी ओ से एंड हो रहा है तो इसके साथ हम लगाएँगे ई एस, तो Plural बन जाएगा tomatoes. Next word is basket. Basket का Plural बास्केट्स, सिर्फ एक एस ऐड करना है। Then we have vegetable. Vegetable का Plural वेजिटेबल्स, सिर्फ एक एस लगाएँगे हम। Now let's see this next question. Write the words that match the picture. तो देखिए यहाँ पे हमें पिक्चर्स गिवन है, उनके अकॉर्डिंगली हमें नाउन्स लिखने हैं, सिंगुलर और Plural. तो जैसे कि ये फर्स्ट पिक्चर में यहाँ पे हमें एक टॉर्च दिखाई दे रही है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे वन टॉर्च, ठीक है। अब नेक्स्ट पिक्चर में हमें तीन टॉर्चेस दिख रही हैं, तो हम लिखेंगे थ्री टॉर्चेस। अब देखिए जो टॉर्च वर्ड है ये एंड हो रहा है सी एच से, इसलिए हम इसके साथ लगाएँगे ई एस, तो इसका Plural हो जाता है टॉर्चेस।
अब देखिए यहाँ पे एक ब्रश है तो हम लिखेंगे वन ब्रश और इधर काफी सारी five brushes, I think five brushes हैं, तो हम लिखेंगे फाइव ब्रशेस। फिर से ध्यान से देखिए, जो वर्ड है ब्रश ये एंड होता है एस एच से, तो इसलिए इसके Plural बनाने के लिए हम लगाएंगे ई एस, तो बन जाता है brushes. Now next here we have one candle, एक ही कैंडल है तो हम लिख देंगे वन कैंडल। और इधर कितनी है? इधर है सिक्स कैंडल्स, तो हम लिखेंगे सिक्स कैंडल्स। हमने कैंडल के साथ एस लगा दिया, उसका Plural बन गया कैंडल्स। अब देखिए इधर हमें एक ग्लास दिख रहा है तो हम लिखेंगे वन ग्लास, और इस पिक्चर में हमें दिख रहे हैं तीन ग्लास, तो हम लिखेंगे थ्री ग्लासेस। अब देखिए फिर से ये जो वर्ड है ग्लास, ये एंड होता है डबल एस से, तो ऐसे लेटर्स के साथ हम लगाते हैं ई एस, तो बन जाएगा Plural ग्लासेस।